डेट आज 3 मई 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है Bluebugging. ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि आंध्र प्रदेश में बहुत सारे Bluebugging के केस आए सामने। ये एक साइबर क्राइम है। साइबर क्राइम का मतलब है जिसमें मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर के द्वारा जो क्राइम अपराध किए जाएं। आंध्र प्रदेश पुलिस ने बहुत सारे केसेस ऐसे अभी उसके सामने आए, रजिस्टर किए। तो क्या है Bluebugging? इसमें देखो ब्लूटूथ कनेक्शन के द्वारा दूसरे डिवाइस से जो हैकर हैं या अटैकर हैं वो डेटा चोरी कर लेते हैं, यानी कि एक तरह से हैकिंग की ही एक फॉर्म है ये। हैकिंग का मतलब किसी का डेटा चोरी कर लेना बिना उसकी अनुमति के। जैसे मान लो ये एक आदमी है, ये हो गया हैकर, इसने मान लो किसी दूसरे के डिवाइस से डेटा चोरी कर लिया, इसका जो मोबाइल है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, उसको कंट्रोल में कर लिया, यानी कि एक तरह से हैक कर लिया। अब ये बिना इसकी अनुमति के इसका डेटा चोरी कर सकता है, उसके फ़ोटो भी, उसके कॉन्टैक्ट भी, उसके फ़ोन कॉल्स भी देख सकता है, उसके मैसेज पढ़ सकता है, उसके फ़ोन से मैसेज भेज सकता है। फ़ोन उसी के पास रहेगा जिसके पास है, लेकिन इसने इससे एक्सेस ले ली। किस तरह से? ये देखो जो Bluebugging है इसमें ब्लूटूथ के द्वारा ली जाती है। जैसे अगर मान लो आपका ब्लूटूथ ओपन है और डिस्कवरेबल मोड पे है, तो दूसरा बंदा यहाँ पे है आपके पास, तो ये क्या है, अपना ब्लूटूथ ऑन करेगा और आपका डिवाइस पेयर करेगा। जैसे मान लो आपको कोई मोबाइल से अपने कोई फाइल सेंड करनी है या फिर आपने कोई इमेज भेजनी है या कोई वीडियो भेजनी है, तो आपको ब्लूटूथ से पेयर करना पड़ता है। इस तरह से ही इस Bluebugging में पेयर करना पड़ता है डिवाइस। अब जब ये डिवाइस मान लो आपके पास इसने पेयर के लिए रिक्वेस्ट भेजी, अगर आपने वो एक्सेप्ट कर ली तो आपका डिवाइस कनेक्ट हो गया, पेयर कर लिया। अब जो ये फर्स्ट वाला बंदा जो हैकर था, ये आपके डिवाइस का सारा डेटा को हैक कर सकता है। आपकी कॉल है उसको सुन सकता है, किससे आप बात कर रहे हो, आपके मैसेज को रीड कर सकता है, आपके मैसेज सेंड कर सकता है आपके फ़ोन से, आपका डेटा चोरी कर सकता है, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को देख सकता है, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट से किसी का भी मोबाइल नंबर डिलीट कर सकता है। तो ये सब कुछ कर सकता है, यानी कि ये मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर सभी में किया जा सकता है। जिस मोबाइल में, कंप्यूटर में ब्लूटूथ है या जिस मोबाइल या लैपटॉप में ब्लूटूथ की फैसिलिटी है, उन सब में ही किया जा सकता है। लेकिन ये ना लिमिटेड है Bluebugging, सिर्फ 10 मीटर तक ही लिमिटेड है, क्योंकि ब्लूटूथ का जो फैसिलिटी है वो 10 मीटर तक ही काम करती है। अगर मान लो ये हैकर बंदा है जो, ये आपसे 10 मीटर से ज़्यादा दूरी पे है, तो फिर आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, अगर आपका डिवाइस पेयर भी हो रखा है, क्योंकि ब्लूटूथ जो कनेक्शन है सिर्फ 10 मीटर तक ही काम करता है। तो देखो आपको ये भी याद रखना है कि ब्लूटूथ कनेक्शन कितने मीटर तक काम करता है, 10 मीटर तक। जो ये डिवाइस होते हैं ब्लूटूथ से कनेक्ट, पेयर करने के लिए डिस्कवरेबल मोड पे होने चाहिए, तभी वो कनेक्ट किया जा सकता है। और जब मान लो आपका डिवाइस पेयर हो गया हैकर के मोबाइल से या डिवाइस से, तो वो आपके फ़ोन में कोई मालवेयर भी इंस्टॉल कर सकता है। मालवेयर का मतलब है कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो आपके डिवाइस के लिए हार्मफुल हो, हानिकारक सॉफ्टवेयर जो आपके मोबाइल से, डिवाइस से डेटा चुरा सकता है, या आपके फ़ोन में मान लो कोई ऐसा सॉफ्टवेयर लगा दिया वो आपकी जासूसी कर सकता है। आपके मोबाइल में कोई ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया, फिर आप किसको कॉल कर रहे हो, कहाँ पे जा रहे हो, कहाँ पे हो, कहाँ पे अपना समय बिता रहे हो, किसको मैसेज भेज रहे हो, किसका मैसेज आपके पास आ रहा है, किसकी कॉल आ रही है, सारा कुछ ये पता लगता रहेगा उस हैकर को जिसने आपके डिवाइस में वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया। और आपको पता भी नहीं होगा आपके मोबाइल में कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल भी हो चुका है, और आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि कोई आपकी जासूसी कर रहा है। तो इस तरह से एक्सेस ले ली जाती है आपके मोबाइल की हैकर द्वारा। तो यही था Bluebugging. नेक्स्ट टॉपिक है International Labour Day. ये देखो Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू और थ्री के लिए भी। International Labour Day हर साल एक मई को मनाया जाता है। इंटरनेशनल डे को, International Labour Day को इंटरनेशनल वर्कर्स डे के नाम से भी जानते हैं, अंतर्राष्ट्रीय कर्मचारी दिवस, या सिंपली मे डे के नाम से भी जानते हैं, मई दिवस। एक मई को हर साल मनाया जाता है। ये एक मई को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि एक मई को वर्कर्स ने और लेबर्स ने मूवमेंट किया था, कर्मचारियों ने एक आंदोलन चलाया था अपने अधिकारों के लिए, और 80 से ज़्यादा कंट्रीज़ में ये सेलिब्रेट किया जाता है। इंडिया में भी, क्यूबा, चाइना में भी ये मे डे या अंतर्राष्ट्रीय कर्मचारी दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। ये किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? देखो इस दिन क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में वर्ल्ड में मार्च निकालते हैं, एक तरह से अभियान निकालते हैं लोग, ताकि जो वर्किंग क्लास के पीपल हैं, जो कर्मचारी लोग हैं, उनके अधिकारों की रक्षा की जा सके और उन्हें एक्सप्लॉयटेशन से प्रोटेक्ट किया जा सके, कोई उनका शोषण ना करे। कंपनियों में जैसे कर्मचारियों का शोषण किया जाता है ना, चौदह चौदह घंटे, बारह बारह घंटे काम कराया जाता है उन पे, इस तरह से काम ना कराया जाए, मतलब सैलरी उतनी दी जाती है और ज़्यादा काम ले लिया जाता है उनसे, तो इसके लिए ये अभियान चलाया जाता है। कब से सेलिब्रेट किया जाता है ये, हिस्ट्री क्या है इसकी लेबर डे की? देखो नाइनटीन सेंचुरी में अमेरिका में एक campaign हुआ था, शिकागो सिटी है अमेरिका में, वहाँ एक मई अठारह सौ छियासी को वर्कर्स ने स्ट्राइक कर दी, हड़ताल कर दी, और इन्होंने डिमांड की कि हम सिर्फ एक दिन में आठ घंटे ही काम करेंगे, आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करेंगे। उससे पहले कंपनियों में वर्कर्स से, कर्मचारियों से बारह-बारह घंटे, पंद्रह-पंद्रह घंटे तक काम कराया जाता था और सैलरी वही दी जाती थी। तो इन्होंने डिमांड की कि एक दिन में आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं किया जाएगा।
ये वर्कर्स थे पूरे यूएस में एक साथ आए और अपने राइट्स के अधिकारियों की डिमांड की और यहाँ पे बहुत सारी रैली चलाई गई, बहुत सारे अभियान चलाए गए। और ये अभियान तब चला जब देखो शिकागो सिटी है, वहाँ पे एक है मार्केट स्क्वायर है, वहाँ पे एक बॉम्ब एक्सप्लोड हो गया था, बॉम्ब फट गया था स्ट्राइक के दौरान। उसके बाद लोगों ने अभियान और तेज कर दिया। फिर 1889 में international congress of socialist parties है, इसकी मीटिंग हुई पेरिस में। फ्रांस की कैपिटल है, फ्रांस एक देश है यूरोप में, तो उसकी कैपिटल है पेरिस, राजधानी है। वहाँ पे मीटिंग होती है और यहाँ पे ये डिक्लेयर कर दिया जाता है कि ये International Labour Day या इंटरनेशनल वर्कर डे एक मई को सेलिब्रेट किया जाएगा। और यहाँ पे वर्कर्स की डिमांड को माना गया कि आठ घंटे से ज़्यादा कर्मचारियों से काम नहीं कराया जाएगा। ये शिकागो में हुआ, फिर धीरे धीरे और कंट्रीज़ में भी आ गया कि आठ घंटे काम कराया जाता है जो एक दिन में। इंडिया का कनेक्शन क्या है? देखो इंडिया में पहली बार ये Labour Day चेन्नई में सेलिब्रेट किया गया एक मई 1923 में, क्योंकि आप सबको पता है उस टाइम पे ब्रिटिश का गुलाम था इंडिया, तो ये एक मई 1923 से स्टार्ट किया गया ब्रिटिश इंडिया से ही। फर्स्ट मे डे है, सेलिब्रेट किसने किया? लेबर किसान पार्टी थी हमारे इंडिया की, उसने ऑर्गेनाइज किया पहला मई दिवस या पहला वर्कर्स डे हमारे इंडिया में। ये हमारे इंडिया में देखो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में कई नाम से जाना जाता है, जैसे कामगार दिन हिंदी में कहा जाता है, कामगार दिन। कर्मिकारा दिनचारणे ये कन्नड़ भाषा में बोलते हैं इसको, तेलुगु भाषा में बोलते हैं कार्मिका दिनोत्सवम। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट नाम से जाना जाता है अलग अलग भाषा में। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है Shramavahini. ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है और एसए के पेपर में यूज कर सकते हो आप एग्जाम्पल। Shramavahini एक ग्रुप है, ये बॉन्डेड लेबर का एक ग्रुप है। बॉन्डेड लेबर का ग्रुप उड़ीसा में बनाया गया है ये। इसमें देखो जो बॉन्डेड लेबर होती है ना, बॉन्डेड लेबर मतलब बंधुआ मजदूर। बंधुआ मजदूर कैसे होते हैं? देखो मान लो कोई आदमी है, इसने किसी आदमी से, मान लो ये ए आदमी है, इसने किसी साहूकार से या मनी लेंडर है जो, या देखो किसी गांव में बहुत सारे ऐसे जमींदार टाइप के लोग होते हैं जिनसे कर्ज ले लेते हैं। मान लो ये जमींदार टाइप लोग हैं, इनसे कर्ज ले लिया ये आदमी ने, अब ये कर्ज चुका नहीं पा रहा है, तो ये क्या करेगा, इससे काम करवाएगा। इससे कहेगा जब तक तेरा कर्ज नहीं उतरता है तू मेरे खेत में काम करेगा या मेरा काम करेगा या किसी फैक्ट्री में काम करेगा, इस तरह से। तो इसको बोलते हैं बंधुआ मजदूर, बॉन्डेड लेबर, यानी कि उसे जबरदस्ती करवाया जा रहा काम फोर्सफुली, वो अपनी मर्जी से नहीं कर रहा। अपनी मर्जी से कर रहा होता तो फिर उसे बंधुआ मजदूर नहीं बोलते। या फिर मान लो इससे काम कराया जा रहा है लेकिन इसे सैलरी नहीं दे रही, ये कोई भी कंपनी या कोई जमींदार टाइप करवा रहा है तो भी वो बॉन्डेड लेबर में आता है। या उससे काम कराया जा रहा है ज़्यादा और सैलरी दी जा रही है कम, तो भी उसे बॉन्डेड लेबर बोलते हैं। तो इस तरह ये सब बॉन्डेड लेबर में आते हैं। तो ये बॉन्डेड लेबर है जो, इससे लोगों को मुक्त कराने के लिए ये एक ग्रुप बनाया गया इन लोगों द्वारा, जिसका नाम रखा Shramavahini. तो इसमें लोग क्या अपने स्मार्टफोन और सोशल मीडिया को यूज करके लोगों को बचाते हैं और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को सूचना देते हैं कि यहाँ पे लोगों से बंधुआ मजदूरी कराई जा रही है तो लोगों को छुटाया जाए। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है जो कलेक्टर वगैरह या एसपी वगैरह या वहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो आते हैं और उनको छुटाते हैं लोगों को बंधुआ मजदूरी से, क्योंकि हमारे इंडिया में बंधुआ मजदूरी इलीगल है, क्योंकि ये अधिकार भी दिया गया है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन आपने पढ़ा होगा आर्टिकल 23, 24, ये एक्सप्लोटेशन के अगेंस्ट राइट हैं जो इनमें दिया गया है। तो स्पेशली कौन सा राइट है बॉन्डेड लेबर के अगेंस्ट, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। आर्टिकल 23 है या आर्टिकल 24 है जिसमें बॉन्डेड लेबर के खिलाफ ये हमारे राइट है, अधिकार है। तो 23 है 24 है, ये आप किस में बताओगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे। अच्छा, ये Shramavahini का ये टारगेट क्या है हम ऑलरेडी जान चुके हैं। जो भी बंधुआ मजदूर हैं या मजदूरी करते हैं उनको छुटाना है, या कोई माइग्रेंट लेबर है, माइग्रेंट लेबर मतलब एक प्लेस से दूसरे प्लेस में पलायन कर गया, चला गया कोई पर्सन और वहाँ पे काम कर रहा है और उस पर बंधुआ मजदूरी कराई जा रही है, तो भी ये Shramavahini काम करती है माइग्रेंट लेबर को, उनके इश्यू को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है Blue Hole. ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर 3 के लिए। Blue Hole देखो, second deepest marine sink hole या कैवर्न अभी डिस्कवर किया गया है, मतलब दूसरा सबसे गहरा मेरीन सिंक होल। मेरीन का मतलब समुद्र में, सिंक होल मतलब सिंक होल या कैवर्न, कैवर्न का मतलब गुफा भी होती है, लेकिन ये कहाँ पे, समुद्र के अंदर। समुद्र के अंदर मान लो बहुत बड़ा नीचे गड्ढा है, गुफा टाइप है, इस तरह से ये गुफा बनी हुई है। मान लो ये सरफेस है नीचे, ये समुद्र का पानी भरा हुआ है और यहाँ पे नीचे मान लो सरफेस पे गुफा बनी हुई है, इस तरह से सिंक होल बोलते हैं या कैवर्न बोलते हैं इंग्लिश में। इसका नाम है Blue Hole. Blue Hole क्यों है? क्योंकि ये इसका कलर थोड़ा ब्लू टाइप दिखाई देता है। कहाँ पे ढूंढी गई है ये? मैक्सिको में देखो, युकेतन पेन, पेनिनसुला है मैक्सिको का, वहां पे ये चेतुमल बे है। बे का मतलब खाड़ी। कहाँ पे है ये? ये आप वर्ल्ड मैप देख रहे हो, ये यहाँ पे मैक्सिको देख रहे हो आप, ये मैक्सिको है। मैक्सिको में देखो ये है युकेतन पेनिनसुला, युकेतन पेनिनसुला, और पेनिनसुला को हिंदी में बोलते हैं, ये पेनिनसुला है जो, ये पेनिनसुला को हिंदी में बोलते हैं प्रायद्वीप, प्रायद्वीप। और प्रायद्वीप क्या होते हैं? प्रायद्वीप उनको बोलते हैं जो तीन तरफ से पानी से घिरे हुए होते हैं। मतलब ऐसी भूमि जो तीन साइड से पानी से घिरी हुई है उसको पेनिनसुला बोलते हैं। जैसे देखो ये जो युकातन पेनिनसुला है, ये देखो तीन साइड से घिरा हुआ है पानी से। एक साइड ये हो गई, दूसरी साइड ये, तीसरी साइड ये, चौथी साइड लैंड है, भूमि है। तो ये है युकातन पेनिनसुला, इसका नाम है। यहीं पे देखो ये यहाँ पे बे है, यहाँ पे खाड़ी है जिसका नाम है चेतुमल बे। यहाँ पे ये Blue Hole मिला है। इसका जो कलर है वो डार्क ब्लू है। तो ये लोकेशन भी आपको याद रखनी है। और ये Blue Hole कहाँ पे और क्या है, सिंक होल है, कैवर्न है। ये जो वाटर है इसका बहुत ही ट्रांसपेरेंट है, साफ पानी है, इसलिए ये नीचे जो होल है ये ब्लू टाइप दिखाई देता है। और यहाँ पे जो मिट्टी है वो कार्बोनेट सैंड है, वाइट कार्बोनेट सैंड है। वाटर का सर्कुलेशन है वो पुअर है, पुअर का मतलब स्लो। वाटर का जो सर्कुलेशन होता है वो यहाँ पे वो स्लो होता है। और यहाँ पे जो वाटर है एक सर्टेन डेप्थ के बाद, एक मतलब अगर गहराई पे जाएंगे कुछ गहराई के बाद यहाँ पे जो वाटर है वो अनॉक्सिक है। अनॉक्सिक मतलब ऑक्सीजन की कमी है, डेफिशिएंट इन ऑक्सीजन। जो सी लाइफ है यहाँ पे, वो सी लाइफ के लिए भी यहाँ पे जो वाटर है वो अनफेवरेबल है। मतलब यहाँ पे इन्वायरमेंट इतना अच्छा नहीं है कि यहाँ पे जो जीव जंतु जो नीचे समुद्र में पाए जाते हैं वो रह सके। यहाँ पे बहुत सारे नंबर ऑफ बैक्टीरिया मिलते हैं। जो Blue Hole है वो क्या होते हैं? Blue hole large under sea vertical caves होते हैं। देखो ये वर्टिकल केव, वर्टिकल केव्स गुफाएं होती हैं, ये सिंक होल या वर्टिकल केव्स होते हैं। कोस्टल रीजन में मिलते हैं, जो हमने देखा कोस्टल एरिया समुद्र तट के पास। कास्ट फॉर्मेशन में भी होते हैं। कास्ट फॉर्मेशन का मतलब होता है ऊबड़ खाबड़ जमीन जो होती है। तो ये कोस्टल एरियाज में जो कास्ट प्लेटफॉर्म होते हैं उसमें सिंक होल या Blue Hole पाए जाते हैं। और ये जनरली किसकी वजह से बनते हैं? इसमें क्या है, रॉक, जो रॉक पार्टिकल होते हैं, चट्टान जो लाइमस्टोन से बने होते हैं या डोलोमाइट या जिप्सम, ये चट्टान है जो पहाड़ है उनके टाइप है। ये क्या है, पिघल जाते हैं और ये, ये वाटर में जाके ये सिंक होल बना देते हैं, केवर्न बना देते हैं। जो डीपेस्ट Blue Hole है पूरे वर्ल्ड में वो कौन सा है, सबसे गहरा Blue Hole कौन सा है, उसका नाम है ड्रैगन होल। ड्रैगन जो होल है ये कहाँ पे है, ये साउथ चाइना सी में है और इसको लॉन्ग डोंग के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे गहरा जो Blue Hole है वो ड्रैगन होल या लॉन्ग डोंग है। और ये कहाँ पे, साउथ चाइना सी कहाँ पे है, ये देखो साउथ चाइना सी, चाइना के पास ये है साउथ चाइना सी, यहाँ पे है ये ड्रैगन होल या लॉन्ग डोंग। ये तो है सबसे गहरा Blue Hole. और सबसे बड़ा, सबसे लार्जेस्ट कौन सा है, देखो गहरा इस तरह से गहराई हो जाएगी और बड़ा इस तरह से सबसे बड़ा हो जाएगा।
तो लार्जेस्ट Blue Hole है, उसका नाम है ग्रेट Blue Hole. ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये बेलाइज के कोस्टल एरियाज में। बेलाइज एक कंट्री है, देखो कहाँ पे है बेलाइज, ये जो आप देख रहे हो मैक्सिको, मैक्सिको के पास ही है। जो आपको देखो ये छोटा सा पिंक कलर का दिखाई दे रहा है, ये है बेलाइज, इस कंट्री का नाम। ग्वाटेमाला से इसका बॉर्डर, बॉर्डर लगता है, ग्वाटेमाला कंट्री से, और मैक्सिको से लगता है ये बेलाइज कंट्री का बॉर्डर यहाँ पे है ये। तो ये लोकेशन आपको याद रखनी है कुछ। तो यही था इसके बारे में। अब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, इसे मैं इरेज कर लेता हूँ। नेक्स्ट टॉपिक है star rating system for water taps. ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री के लिए, और एसए के टॉपिक में इन्वायरमेंट से रिलेटेड या वाटर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है उसमें यूज किया जा सकता है एग्जाम्पल। देखो इंडियन गवर्नमेंट ने अभी Star Rating System चलाया है वाटर टैप के लिए। वाटर टैप का मतलब देखो आपके घरों में जो वाटर सप्लाई का पानी आता है गवर्नमेंट द्वारा, उसमें एक टेप लगा होता है। टैप का मतलब होता है ठूंठी जो लगी होती है, हिंदी में ठूंठी बोलते हैं उसे, खोल के पानी खोलते हो आप चल जाता है, फिर बंद कर देते हो। टंकी भी बोलते हैं आम भाषा में उसे, टंकी लेकिन वो होती है जिसमें पानी स्टोर करते हैं और उसे बोलते हैं ठूंठी या टैप। जो वाटर टैप है इसका नाम दिया है, जो वाटर फिक्सर होते हैं, water fixture system, water fixture वही है जो टैप होते हैं, वाटर टैप, इसको नाम दिया भारत, भारत टैप। भारत टैप का मतलब यही टैप है वाटर टैप, इसको तीन चार पाँच Star Rating System दिया जाएगा। मतलब किसी को तीन स्टार दिए जा रहे हैं, किसी को चार स्टार, किसी को पाँच स्टार। इसका मतलब क्या है, जिसको पाँच स्टार मिले यानी कि वो भारत टैप है जो उसमें से पानी कम निकलता है, यानी कि सेविंग ज़्यादा होती है, यानी कि वाटर एफिशिएंट है वो। तो ये भारत टैप इनिशिएटिव के अंदर चलाया है। तो भारत टैप इनिशिएटिव, इसमें देखो जो वाटर फिक्सर होते हैं या वाटर टैप, ये ऐसे हों जिनको Star Rating दी जाए, यानी कि ये एफिशिएंट हो कि पानी वेस्ट ना हो इनसे, जितना पानी चाहिए उतना निकले और बंद हो जाए प्रॉपरली, इनसे पानी लीकेज ना हो। तो ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? ऑब्जेक्टिव यही है, इनमें जो वाटर फ्लो है वो थोड़ा लो हो, कम हो, और वाटर का जो कंजम्पशन है वो रिड्यूस हो, और एस्टिमेटेड वाटर सेविंग कितनी होगी इससे लगभग फोर्टी परसेंट। अगर ये भारत टैप या ये ठूटी यूज की जाएंगी घरों में तो फोर्टी परसेंट तक पानी की बचत होगी। बेनिफिट क्या होगा? बेनिफिट यही होगा पानी की कमी, मतलब बचत भी होगी, एनर्जी की भी सेविंग होगी। क्योंकि मान लो जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है पंपिंग करने में, ट्रांसपोर्ट करने में, प्योरीफाई करने में, वो भी कम होगी। ये जो भारत टैप है किसके अंडर बनाए जा रहे हैं? अमृत सेकंड फेज, जो अमृत मिशन है। अमृत का मतलब है Atal mission for rejuvenation and urban transformation. ये मिशन के द्वारा ये भारत टैप बनाए जा रहे हैं और इसमें Indian plumbing association and manufacturers ये भी इसमें कोलैबोरेट कर रहे हैं, साथ दे रहे हैं। और ये अमृत जो टू मिशन है ये क्या है? देखो अमृत नाम का एक मिशन, अमृत मिशन दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च किया गया था। इसका ही सेकंड फेज दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च किया, अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में, पाँच साल अगले पाँच साल के लिए दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक ये चलेगा अमृत का सेकंड फेज। इसका नाम रख दिया अमृत टू पॉइंट जीरो।
इसका टारगेट क्या है अमृत मिशन का? इसमें देखो हर घर में वाटर सप्लाई देनी है टैप के द्वारा, वाटर टैप के द्वारा, मतलब ठूटी हो सभी के घर में वाटर सप्लाई हो और उसमें गारंटेड सप्लाई भी आई वाटर की। ऐसा नहीं है सिर्फ वाटर टैप लगा दी, ठूटी लगा दी, उनमें पानी नहीं आ रहा, पानी भी आना चाहिए। और सीवर कनेक्शन भी देना हर घर में, सीवर कनेक्शन देना है। तो ये है अमृत मिशन। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है अरोरा। अरोरा क्या है? ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री। अरोरा देखो ये लाइट है जो दिखाई दे रही है आसमान में, इन लाइट को बोलते हैं अरोरा। ये लाइट कैसे बनती है और कहाँ पे बनती है? ये देखो सन से कुछ पार्टिकल निकल रहे होते हैं, सन सूरज की बात कर रहे हैं हम, उससे कुछ पार्टिकल निकल रहे होते हैं। सन की लेयर होती है परत, एक परत का नाम है कोरोना। कोरोना से कुछ चार्ज पार्टिकल निकल रहे होते हैं जिन्हें बोलते हैं सोलर विंड, या इन चार्ज पार्टिकल की वजह से सोलर विंड क्रिएट हो जाती है, बन जाती है। अब ये सोलर विंड जैसे अर्थ के एटमॉस्फेयर में आती है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में, अर्थ के एटमॉस्फेयर में जो आयनोस्फेयर लेयर है, क्योंकि आप सबको पता है जो अर्थ है हमारी, अर्थ के ऊपर जो वातावरण है एटमॉस्फेयर, पहली लेयर को हम बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद की लेयर को स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर के बाद की लेयर को मीजोस्फेयर, मीजोस्फेयर के बाद जो लेयर आती है इसे बोलते हैं आयोनोस्फेयर या थर्मोस्फेयर। तो ये आयोनोस्फेयर है जो, ये लेयर लगभग 640 किलोमीटर ऊंचाई, अर्थ के चारों ओर 640 किलोमीटर की ऊंचाई पे है ये, यहाँ तक है। तो ये जो है लेयर लगभग 90 से 640 किलोमीटर मान लो, इस लेयर में जब ये आते हैं, ये चार्ज पार्टिकल, सोलर विंड आती है ये सन से, तो ये अर्थ के आयोनोस्फेयर से टकराती हैं और टकराने के बाद ऐसी लाइट क्रिएट होता है, हो जाती है ये लाइट, जिस लाइट को बोलते हैं अरोरा। और ये देखो हाई लैटिट्यूड पे दिखाई देती है। हाई लैटिट्यूड का मतलब क्या है, ये अर्थ है जो हमारी, अर्थ का ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, भूमध्य रेखा, ये हो गए लोअर लैटिट्यूड, ये अर्थ के इक्वेटर के पास, इन्हें बोलते हैं लोअर लैटिट्यूड। और ये जो हायर लैटिट्यूड है ये 90 डिग्री या साठ डिग्री लैटिट्यूड की बात कर रहे हैं हम, दोनों साइड, नदर्न और सदर्न साइड। तो ये हायर लैटिट्यूड पे दिखाई देती है एक, तो ये बात आपको याद रखनी है, हायर लैटिट्यूड पे, ओनली हायर लैटिट्यूड याद रखना है। और नदर्न हेमिस्फेयर में जो लाइट दिखाई देती है उसको बोलते हैं नदर्न लाइट या ऑरोरा बोरियलिस। और अगर जो सदर्न हेमिस्फेयर में दिखाई देती है उसे बोलते हैं सदर्न लाइट या अरोरा ऑस्ट्रालिस। सदर्न हेमिस्फेयर मतलब ये दक्षिण गोलार्ध, जीरो डिग्री इक्वेटर से इधर की साइड, दक्षिण की साइड ये सदर्न हेमिस्फेयर, और जीरो डिग्री इक्वेटर के उत्तरी साइड, नदर्न साइड, ये नदर्न हेमिस्फेयर। तो यहाँ पे इनके नाम अलग-अलग हैं, ये नाम आप पढ़ सकते हो। एक ऐसा ही फिनोमिना होता है स्टीव, स्टीव ये भी लाइट एक तरह से लाइट दिखाई देती है इसमें भी, इसको बोलते हैं strong thermal emission velocity enhancement. ये क्या है, इसमें देखो जो एटमॉस्फेयर ग्लो दिखाई देता है हमें, थोड़ा लाइट दिखाई देता है, ये लोअर लैटिट्यूड पे दिखाई देता है। जो ऑरोरा थी वो हायर लैटिट्यूड पे दिखाई दे रही थी, और स्टीव कहाँ पे दिखाई दे रही है, लोअर लैटिट्यूड पे। ये भी दोनों नदर्न और सदर्न हेमिस्फेयर में दिखाई देती है लाइट, और ये इक्वेटर के पास दिखाई देती है। ऑरोरा में कहाँ दिखाई दे रही थी, हायर लैटिट्यूड के पास, यानी कि 90 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास, पोल, पोलर एरियाज के पास। ये कहाँ पे दिखाई दे रही है, इक्वेटर के पास, तो उसका नाम है स्टीव। तो याद रखना है दोनों ही, यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है Pulverized Coal Injection. ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर 3। देखो रसिया अभी टॉप सप्लायर बन गया है हमारे लिए, इंडिया के लिए, जो Pulverized Coal Injection सप्लाई कर रहा है हमको। पिछले 5 महीने का डेटा हम देखें तो ऑस्ट्रेलिया को डिस्प्लेस कर दिया है। पहले हम ऑस्ट्रेलिया से मंगाते थे ये P S, PCI, Pulverized Coal Injection, लेकिन अब रसिया हमें सप्लाई कर रहा है। तो ये है क्या Pulverized Coal Injection? ये देखो एक प्रोसेस है, एक प्रोसेस है स्टील बनाने का। स्टील जब हम बनाते हैं या आयरन हम बनाते हैं, आयरन ओर से आयरन लोहा निकालते हैं हम या स्टील बनाते हैं हम दो मेटल को मिक्स करके, तो उसमें ब्लास्ट फर्नेस का यूज होता है, भट्टी का। और उस भट्टी में क्या है, फाइन कोल पार्टिकल डालते हैं, और वो फाइन कोल पार्टिकल मतलब कोयले के ही पार्टिकल होते हैं, पदार्थ होते हैं, बहुत ही फाइन होते हैं, बहुत ही स्मूथ होते हैं। तो ये फाइन कोल पार्टिकल को ही बोलते हैं Pulverized Coal Injection. तो ये डाला जाता है, इसकी वजह से क्या है, जो ब्लास्ट फर्नेस है आयरन मेकिंग की, उसमें एक असेंशियल इंस्ट्रूमेंट है ये, और इसकी वजह से क्या है, इन्वायरमेंट में नुकसान भी कम होता है, कम ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होता है, और एफिशिएंसी बढ़ जाती है ब्लास्ट फर्नेस की। जो भट्टी है उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है क्योंकि उसमें एनर्जी कम चाहिए इसको स्टील को बनाने के लिए, आयरन को बनाने के लिए, और इन्वायरमेंट में इमिशन भी कम होता है, पर्यावरण में जो उत्सर्जन होता है ग्रीन हाउस गैस का वो भी कम होता है अगर इस Pulverized Coal Injection का यूज किया जाए। तो ये इसके फायदे हैं। और कहाँ से अभी मंगा रहे हैं सबसे ज़्यादा, रसिया से, ये याद रखना आपको। नेक्स्ट टॉपिक है Shilabhattarika. ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर 1 हिस्ट्री के लिए भी और आर्ट एंड कल्चर के लिए। Shilabhattarika एक महिला हैं। अभी कुछ रिसर्चर हैं जो रिसर्च कर रहे थे पुणे के एक इंस्टीट्यूट में। पुणे के इंस्टीट्यूट का नाम है भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, पुणे में है, पुणे महाराष्ट्र में है। यहाँ के रिसर्चर ने एक कॉपर प्लेट पे रिसर्च की। कॉपर प्लेट मतलब कॉपर आप जानते हो, तांबा, तांबा की एक प्लेट, प्लेट कैसी भी हो सकती है, जैसे खाने वाली प्लेट होती है आप जिसमें खाना खाते हो, तो इस तरह की एक प्लेट, कॉपर प्लेट को डिस्कवर किया है। उसमें यह देखा गया जो Shilabhattarika ये महिला हैं, ये कवित्री थी, पोइटेस, कवित्री थी, कविता वगैरह लिखती थी। ये ना जो चालुक्य रूलर था, चालुक्य एक डायनेस्टी थी। चालुक्य डायनेस्टी के बारे में आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, एंशियंट हिस्ट्री में, प्राचीन भारत, प्राचीन भारत के इतिहास है जो उसमें। तो चालुक्य जो वंश था, चालुक्य डायनेस्टी, इंग्लिश में डायनेस्टी बोलते हैं, हिंदी में वंश या राजवंश या कुल। जो चालुक्य डायनेस्टी के किंग थे पुलकेशिन द्वितीय, इंग्लिश में बोलेंगे पुलकेशिन सेकंड, हिंदी में पुलकेशिन द्वितीय। इनका टाइटल था सत्यार्स, ये सत्याश्रय, सत्याश्रय का मतलब सच का रक्षक। सत्याश्रय चालुक्य रूलर पुलकेशिन टू की ये बेटी थी, डॉटर थी Shilabhattarika. ऐसा अभी मिला इस कॉपर प्लेट में रिसर्च करने के बाद। इसको डिकोड किया गया, मतलब इसमें कुछ लिखा हुआ था कॉपर प्लेट में, इंस्क्रिप्शन, शिलालेख लिखा हुआ था इसमें। तो उसको पढ़ने के बाद, उसका डेसिफर करने के बाद, अर्थ पता लगाने के बाद पता चला कि ये जो कवित्री हैं Shilabhattarika, ये पुलकेशिन टू की बेटी थी। पहले ये माना जाता था कि ये एटीन्थ सेंचुरी, एटीन्थ सेंचुरी के राष्ट्रकूटा रूलर थे। राष्ट्रकूट एक डायनेस्टी थी, उसके रूलर थे राजा ध्रुव। ध्रुव की पत्नी माना जाता था इन्हें, Shilabhattarika को। लेकिन अभी जो Shilabhattarika है, ये पता लगाया गया कि ये उनकी पत्नी नहीं थी ध्रुवा की, बल्कि पुलकेशिन टू की बेटी थी। जो ये टाइटल है सत्याश्रय, इसका मतलब है पैटर्न ऑफ ट्रूथ, सच का रक्षक। और किसे कहा जाता था सत्याश्रय? चालुक्य एम्परर पुलकेशिन टू को। ये बादामी इनकी कैपिटल थी पुलकेशिन टू की। बादामी एक जगह है जो कहाँ पे, इंडिया में ही है, कर्नाटक के पास। तो ये सिल्ला भट्टार, ये सील, सिल्ला नहीं, Shilabhattarika जो ये महिला थी, कवित्री थी, इन्होंने क्या किया, इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Shilabhattarika, इन्होंने देखो अपना जो काम था, कविताएं लिखी, वो पंचाली स्टाइल में लिखी। ये संस्कृत भाषा में इन्होंने कविताएं लिखी। और ये देखो एक संस्कृत भाषा के एक कवि थे जिनका नाम था राजशेखर। राजशेखर नाइन्थ से टेंथ सेंचुरी के पोइट हुआ करते थे, कवि। ये देखो गुर्जर प्रतिहार जो डायनेस्टी थी उसके, उसके काल में कवि हुआ करते थे राजशेखर। गुर्जर प्रतिहार जो डायनेस्टी थी उसके कवि हुआ करते थे राजशेखर। राजशेखर से ही प्रेरणा लेके Shilabhattarika ने कविताएं लिखी। और देखो एक मराठी कवित्री थी, मराठी भाषा में कविता लिखा करती थी जिनका नाम था शांता शेलके। शांता शेलके ने सिल्ला भट्ट, ये Shilabhattarika से प्रेरणा लेके कविताएं लिखना शुरू की। और इन्होंने जो Shilabhattarika से प्रेरणा ली शांता शेलके ने, शांता शेलके ने देखो एक बहुत ही आइकॉनिक सॉन्ग माना जाता है इनका, ये लिखा तोच चंद्रमा नभत, इसका मतलब है it is the same moon in the sky. ये इन्होंने गाना लिखा था एक शांता शेलके ने।
कॉपर प्लेट के बारे में जानते हैं। कॉपर प्लेट जो चार्टर है, देखो कॉपर प्लेट चार्टर का मतलब एक कॉपर प्लेट है जिनमें कुछ लिखा हुआ है, इंस्क्रिप्शन कहते हैं जिसे शिलालेख हिंदी में बोलते हैं, शिलालेख या अभिलेख। तो ये प्राचीन जो शिलालेख हैं, एंशियंट इंस्क्रिप्शन कॉपर प्लेट पे जो लिखे हुए हैं, ये लीगल डॉक्यूमेंट माने जाते थे मेडिवल पीरियड में, जो मध्यकालीन भारत है उसमें। और प्राचीन भारत में देखो, प्राचीन जो भारत था उसमें देखो तब तक मेटल का आविष्कार नहीं होता, तब तक लोग कहाँ पे लिखते थे? आप सबको पता है पत्थरों पे लिखा जाता था, या फिर पेड़ों के पत्ते यूज किया करते थे, ताड़ का पेड़ या ताड़ के पेड़ की छाल यूज किया करते थे लिखने के लिखने के लिए। उसके बाद फिर जैसे ही मेटल धातु मिली फिर इन पे लिखने लगे, लोहे पे, कॉपर पे, तांबे पे, चांदी पे, इन पे लिखने लगे। फिर धीरे धीरे बाद में कागज़ का विकास हुआ, फिर कागज़ पे लिखना शुरू कर दिया। तो तब तक ये कागज़ वगैरह नहीं हुआ करते थे, तो कॉपर पे लिखा करते थे, कॉपर प्लेट पे। तो इसमें बहुत सारे रिकॉर्ड हुआ करते थे कॉपर प्लेट पे, जैसे लैंड ग्रांट के बारे में रिकॉर्ड, कितनी भूमि किसको दान दिए, कितना और दान दिया डोनेशन, कितना रॉयल डिक्री, मतलब रॉयल डिक्री का मतलब राजा का आदेश कोई होता था तो कॉपर प्लेट पे लिखा करते थे मेडिवल पीरियड में। और प्राचीन भारत में पत्थरों पे लिखा करते थे, जैसे आपने पढ़ा होगा अशोक के रॉक एडिक्ट। रॉक एडिक्ट क्या है? एडिक्ट मतलब आदेश पत्र, रॉक मतलब चट्टान, चट्टान पे आदेश जारी कर दिया जाता था, पत्थरों पे लिख दिया जाता था, अशोक लिखवा देते थे, तो इसे बोलते थे रॉक एडिक्ट, क्योंकि उस टाइम पे कागज़ वगैरह नहीं विकास हुआ था, कागज़ का यूज नहीं होता था। तो इन पे इस तरह से रिकॉर्ड मिलते हैं कॉपर प्लेट पे, इनकी वजह से ही पता लगाते हैं हम हिस्ट्री के बारे में, प्राचीन भारत, मध्य भारत के बारे में, कि किस तरह से वहाँ पे रूलर हुआ करते थे, किस तरह से वो राज किया करते थे, क्या-क्या उनके नियम थे, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था, इस तरह से हमें हिस्ट्री का पता चला है। बाद में फिर किताबें लिखने शुरू हो गई थी मॉडर्न इंडिया में तो, और मेडिवल इंडिया में तो किताबों से फिर जानकारी मिलती है। तो ये चार्टर है जो इसमें पांच प्लेट थी, कॉपर प्लेट चार्टर है, इसमें पांच प्लेट थी और एक रिंग बनी हुई थी, रिंग, रिंग बनी हुई थी, उसमें पांच प्लेट थी और इसमें एक सील भी थी जिसे वराह सील बोलते थे। वराह का मतलब बोर, जंगली सुअर। ये बादामी चालुक्य का एक ट्रेडमार्क माना जाता था, जो बादामी चालुक्य थे। तो अब जान लेते हैं थोड़ा चालुक्य डायनेस्टी के बारे में, क्योंकि ये भी न्यूज में है। सिक्स सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक राज किया था। एडी की बात कर रहे हैं हम, सीई की बात कर रहे हैं। सिक्स से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी में चालुक्य डायनेस्टी ने राज किया था। फाउंडर कौन थे चालुक्य वंश के, मतलब संस्थापक किसने बनाया था चालु, चालुक्य डायनेस्टी को? पुलकेशिन वन ने, पुलकेशिन प्रथम या पुलकेशिन फर्स्ट ने बनाया था। ये क्लासिकल इंडियन डायनेस्टी मानी जा, मानी जाती है सदर्न और सेंट्रल इंडिया की। ये जो आप भारत देख रहे हो, इस, इस एरिया में रूल किया था चालुक्य डायनेस्टी ने, इस एरिया में।
इनकी देखो जो बादामी चालुक्य थे, इन्होंने वातापी से रूल किया था। वातापी बादामी का ही नाम था, वातापिया ये प्लेस का नाम है, इनकी कैपिटल हुआ करती थी। ईस्टर्न जो चालुक्य थे उनकी कैपिटल वेंगी हुआ करती थी। वेस्टर्न जो चालुक्य थे इनकी कैपिटल कल्याणी हुआ करती थी। इसके मोस्ट पावर पावरफुल रूलर, शक्तिशाली जो राजा थे चालुक्य डायनेस्टी के, वो थे पुलकेशिन टू, पुलकेशिन सेकंड। इन्होंने 610 से लेकर 642 सी तक रूल किया। और इन्होंने देखो वर्धन डायनेस्टी के मोस्ट पावरफुल रूलर हर्षवर्धन, उनको भी हराया था कन्नौज में। कन्नौज यूपी में एक प्लेस था, एक बैटल हुई थी लड़ाई, जिसमें नर्मदा रिवर के पास, नर्मदा रिवर के पास हर्षवर्धन को पुलकेशिन टू ने हराया था 618 सी में। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है Poshan Bhi Padhai Bhi campaign. Poshan Bhi Padhai Bhi campaign एक अभियान है, ये 2022 में लॉन्च किया गया था, रिसेंटली न्यूज में है, क्योंकि गवर्नमेंट फोकस कर रही है जो early child care and education है, जो बच्चों की शिक्षा छः साल से पहले दी जाती है और उनकी केयर दी जाती है आंगनबाड़ी सेंटर में, तो उनको एक इस तरह से बनाया जाए कि उसमें पोषण भी हो और पढ़ाई भी हो, यानी कि उनकी न्यूट्रिशनल डाइट भी दी जाए खाने पीने के लिए और पढ़ाई भी अच्छी हो मॉडर्न तरीके से। तो ये Poshan Bhi Padhai Bhi campaign women and child development ministry ने लॉन्च किया था सितंबर 2022 में। क्या क्या है इसमें देखो, early child care and education पे फोकस किया जाता है इसमें। अर्ली चाइल्ड केयर और एजुकेशन का मतलब लगभग छः साल से पहले जो बच्चा रहता है, और स्पेशली खास तौर पे तीन साल से पहले जो बच्चे को शिक्षा दी जाती है, जैसे आंगनवाड़ी सेंटर में जो जाते हैं उनको शिक्षा दी जाए। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर आधारित फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी पे ये प्रायोरिटी देती है न्यू एजुकेशन पॉलिसी है जो, क्योंकि इसमें बच्चे को अपनी मदर टंग में सिखाया जाता है, मतलब जो बच्चे की मातृभाषा है उसमें सिखाया जाता है। तो इसी पे ध्यान दिया जाएगा इस campaign में भी। रिकमेंडेशन क्या है इसमें, इसमें देखो आंगनवाड़ी को रीब्रांड किया जाएगा। रीब्रांड ऐसे कि आंगनवाड़ी वर्कर हैं जो वर्कर की तरह काम ना करें, बल्कि आंगनवाड़ी टीचर की तरह काम करें, हेल्पर की तरह काम करें, चाइल्ड केयर वर्कर की हेल्प हेल्प भी करें। और यहाँ आंगनवाड़ी सेंटर में क्रेचे फैसिलिटी भी बनाई जाए। क्रेचे का मतलब शिशु सदन, शिशु सदन का मतलब बच्चों के लिए वहाँ पे थोड़े बैठने की, सोने की भी फैसिलिटी हो, क्योंकि आपको पता है तीन साल के बच्चे बहुत ज़्यादा सो सोते हैं, तो वहाँ पे ऐसे पालना टाइप भी हों कि वहाँ पे रह सके बच्चे, सो सकें, फैसिलिटी हो, इस तरह से डेवलप किया जाए। एजुकेशन की फैसिलिटी भी हो, उनकी मातृभाषा में सिखाया जाए। तो अर्ली चाइल्ड केयर का मतलब ये है लगभग पहले छः साल बच्चे के।
और आंगनबाड़ी सेंटर आप जानते हो क्या होते हैं? आंगनबाड़ी देखो रूरल एरियाज में चाइल्ड केयर सेंटर होते हैं ये। जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं उनमें चाइल्ड केयर सेंटर होते हैं, शहरी क्षेत्र में भी होते हैं, लेकिन जनरली अधिकतर ये आंगनबाड़ी सेंटर रूरल एरियाज में खोले जाते हैं ताकि वहाँ पे गवर्नमेंट और रूरल पॉपुलेशन का लिंक करते हैं एक तरह से। मतलब सरकार और रूरल जो ग्रामीण क्षेत्र में लोग रहते हैं उसका लिंकेज आंगनबाड़ी सेंटर सेंटर के द्वारा किया जाता है। जैसे प्रेग्नेंट वुमन होती हैं उनको फैसिलिटी दी जाती है यहाँ पे आंगनबाड़ी सेंटर में, उनको खाना पीना दिया जाता है जो प्रेग्नेंट वुमन होती हैं, गर्भवती महिलाएँ। जो न्यू मदर होती है, माँ होती है जिसने बच्चे को जन्म दिया, उनको खाना पीना, न्यूट्रिशनल डाइट प्रोवाइड की जाती है। बच्चों को छः साल तक उसमें एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है और न्यूट्रिशन फैसिलिटी यानी कि खाना पीना दिया जाता है। Basic health care system provide किया जाता है वहाँ पे, मतलब उन्हें डिस्पेंसरी की एक तरह से सुख सुविधा दी जाती है आंगनबाड़ी सेंटर में, एजुकेशन भी प्रोवाइड की जाती है। तो इस तरह से विलेज का गवर्नमेंट से कनेक्शन करती है ये आंगनबाड़ी सेंटर। तो यही था इसके बारे में, यही टॉपिक थे, कुछ वन लाइनर टॉपिक हैं जो रिसेंटली न्यूज़ में थे। जैसे देखो एक आपका रिपोर्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, रिपोर्ट का नाम क्या है? ये रिपोर्ट का नाम है future of job report, future of job report. ये रिपोर्ट कौन जारी करता है आपको इसके बारे में याद होना चाहिए। World economic forum, world economic forum एक एनजीओ टाइप है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, गैर सरकारी संस्था, इंटरनेशनल एनजीओ है ये। 1971 में बनाई गई थी, स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। ये इस रिपोर्ट को साल में दो बार निकालती है, यानी कि बाई एनुअल निकालती है। बाई एनुअल का मतलब साल में दो बार, ट्वाइस इन ए ईयर। तो ये रिपोर्ट में क्या बताया जाता है कि कितने लोगों को जॉब मिली, जॉब स्किल्स के आधार पे, तो ये सब कुछ इस रिपोर्ट में बताया जाता है। तो ये न्यूज में था, ये आपको पता होना चाहिए। एक न्यूज में था आपको Simlipal tiger reserve. Simlipal tiger reserve कहाँ पे, इसकी लोकेशन आपको याद होनी चाहिए। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है आपका मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में, उड़ीसा में। Simlipal tiger reserve Mayurbhanj district में है, उड़ीसा की। एक आपका देखो आर्टिकल 142 न्यूज में था, इसके बारे में हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। आर्टिकल 142 हमारे संविधान का, ये जो अनुच्छेद 142 है, इसमें क्या पावर है? इसमें सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है। सुप्रीम कोर्ट देखो किसी भी मामले पे जो उसके पास पेंडिंग है उसमें कुछ भी डिसीजन ले सकता है कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। संपूर्ण न्याय, ये टर्म आपको याद रखनी है, कंप्लीट जस्टिस। तो कंप्लीट जस्टिस आर्टिकल 142 में दिया हुआ है और संपूर्ण न्याय, कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए सुप्रीम कोर्ट कोई भी डिसीजन ले सकता है हमारे देश में जो कानून बनाए गए पार्लियामेंट के द्वारा, उनके हिसाब से या संविधान के हिसाब से। जैसे मान लो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे डिसीजन लिए हैं कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। जैसे देखो बाबरी मस्जिद का केस है, बहुत सालों से चल रहा था, इस पे डिसीजन लिया। जैसे भोपाल गैस ट्रेजिडी है, भोपाल जो गैस ट्रेजिडी हुई थी, इसमें क्या है 1984 में गैस लीक हो गई थी, मिथाइल आइसोसाइन मिथाइल आइसोसाइनाइन नाम की, मिथाइल मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की एक गैस थी जो रिलीज हो गई थी इस कंपनी से, भोपाल में बनी हुई थी। उस कंपनी में जो गैस रिलीज हुई थी ये मिथाइल आइसोसाइनेट साइनेट नाम की, इसकी वजह से वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा लोग मर गए थे इस गैस की वजह से, आसपास के जो गांव के लोग थे। और अब तक भी, अब तक भी वहाँ पे जो पैदा हो रहे हैं ना बच्चे, वो क्या है, हैंडीकैप्ड पैदा हो रहे हैं, किसी का हाथ खराब है, किसी का पैर खराब है, किसी की हाइट नहीं बढ़ रही है, तो इस तरह से हैंडीकैप्ड पैदा हो रहे हैं अब तक भी वहाँ पे जो बच्चे हैं, जो भोपाल गैस ट्रेजिडी हुई थी भोपाल के आसपास है जो। तो इसमें भी विक्टिम थे जो, जो लोग प्रभावित हुए थे, उनको कंपनसेशन मुआवजा देने के लिए, कंपनी से मुआवजा दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था। तो यहाँ पे भी इस आर्टिकल का यूज किया था 142 का, कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। दिल्ली में देखो सीएनजी गैस चलाने के लिए, सीएनजी गैस से बसेस जो चलती हैं, सीएनजी बसेस चलाने के लिए 2010 में आदेश दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। दिल्ली में पॉल्यूशन ज़्यादा बढ़ रहा था, उसको रिड्यूस करने के लिए। तो ऐसे बहुत सारे डिसीजन दिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने इससे रिलेटेड कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। और भी बहुत सारे दिए, जैसे नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे के आसपास कोई ठेका नहीं होगा दारू का, 200 मीटर के दायरे पे या 500 मीटर के दायरे पे, इससे दूर होंगे, इस तरह के डिसीजन देना। तो समय समय पे जब भी ज़रूरत पड़ती है, जब गवर्नमेंट अपना काम नहीं कर पाती है, गवर्नमेंट कोई डिसीजन नहीं लेती है, उस टाइम पे सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 142 का यूज करता है। इसमें बहुत ज़्यादा पावर है सुप्रीम कोर्ट के पास। एक देखो पटनम नाम का साइट है, जगह है, ये न्यूज में थी, पटनम या पट्टनम, ये आर्कोलॉजिकल साइट है, अभी खोजी गई है। ये कहाँ पे है? ये केरल में जो एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट है, केरल में एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में साउथ वेस्ट साइड में है ये पटनानम, पट्टानम। ये ऐसा माना जाता है, ये जो मुजीरिस नाम की एक सिटी थी ना, एंशियंट, एंशियंट सिटी थी, प्राचीन भारत में एक सिटी थी, एंशियंट सिटी मुजीरिस। मुजीरिस नाम से एक पोर्ट भी था, पोर्ट मतलब बंदरगाह। ये जो आप देख रहे हो हिंदुस्तान, यहाँ पे देखो केरल में ये मुजीरिस नाम का एक पोर्ट भी था, एंशियंट पोर्ट, और यही इसी का पार्ट था ये साइट है पट्टानम। तो ये अभी रिसेंट न्यूज में थी, कहाँ पे है ये आपको लोकेशन याद होनी चाहिए, और मुजीरिस पोर्ट के बारे में भी आपको पता होनी चाहिए। मुजीरिस क्या था, एक पोर्ट था प्राचीन भारत में, एंशियंट इंडिया में। तो ये टॉपिक थे आज के।